Hello friends, welcome to Modest Maths. Friends, आज ये Class from Home का अट्ठाईसवां क्लास है। इसमें आज हम लोग percentage के कुछ नए नए प्रश्न को सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए छत्तीस प्रतिशत अंक चाहिए। वह चौबीस प्रतिशत अंक प्राप्त करके अट्ठारह अंकों से फेल हो जाता है। कुल अंक क्या है? देखिए, ये परीक्षा से संबंधित क्वेश्चन है। बोलता है कि पासिंग मार्क्स जो है किसी एग्जाम में वो छत्तीस प्रतिशत है। कोई छात्र है वो चौबीस प्रतिशत नंबर लाता है। कोई छात्र है जो चौबीस प्रतिशत नंबर लाता है, लेकिन वो क्या होता है, अठारह अंक से फेल हो जाता है, अठारह नंबर से फेल हो जाता है। तो नंबर के जगह देखा जाए तो अठारह है और percentage में देखा जाए तो कितने का अंतर है, तो percentage में अंतर देखा जाए तो छत्तीस और माइनस में चौबीस बराबर देखा जाए तो कितना प्रतिशत है, बारह। और इसी बारह प्रतिशत के बराबर जो है कितना नंबर है, अट्ठारह। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम लोग से पूछा है कुल अंक क्या है, तो ये जो अठारह है ये है बारह प्रतिशत के बराबर। दोनों को डिवाइड करेंगे तो एक परसेंट का वैल्यू मिलेगा। हम लोग को कुल चाहिए मतलब टोटल, जो कि होता है सौ परसेंट। तीन से काटते हैं देखिए इसको छः बार में, और तीन से काटते हैं यहाँ पे चार बार में। चार से काट लेते हैं इसको फ्रेंड्स पच्चीस बार में। पच्चीस को छः से इंटू करेंगे तो एक सौ पचास, मतलब कि टोटल जो मार्क्स था वो एक सौ पचास था। अब यहाँ पे देखिए पासिंग मार्क्स भी पूछ सकता था क्वेश्चन में, इसी क्वेश्चन में पूछता कि पासिंग मार्क्स क्या है, पास अंक क्या है। तो इस सौ के जगह हम लोग क्या रखते हैं, सौ के जगह यहाँ पे सौ के जगह हम रखते हैं जो पासिंग मार्क्स कितना था छत्तीस, तो यहाँ पे हम लोग छत्तीस रखते हैं। या पूछता वो कितना नंबर लाया तो छत्तीस की जगह चौबीस रखते हैं। कुछ भी पूछ सकता है क्वेश्चन, वो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ करके आपको समझना होगा फ्रेंड्स। चलिए ये क्वेश्चन है उसी टाइप का, वीडियो को पॉज करके इसे सॉल्व करें और इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें फ्रेंड्स। एक परीक्षा में सत्तर प्रतिशत छात्र उत्तीर्ण हुए तथा एक सौ अस्सी छात्र अनुत्तीर्ण हुए, तो कुल छात्र क्या है? देखिए percentage पता है कि टोटल परसेंट हमेशा कितना होता है, सौ होता है, जिसमें सत्तर परसेंट अगर पास है, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है और सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ समझने का बात है। सत्तर परसेंट अगर पास है तो कितना परसेंट बच गया सौ में से? तीस परसेंट। ये क्या होगा? फेल होगा, तीस परसेंट फेल होगा। और इसी तीस परसेंट के बराबर दिया हुआ है कितना? एक सौ अस्सी। ये देखिए एक सौ अस्सी जो है फेल दिखा रहा है हम लोगों का। तो एक सौ अस्सी को अगर डिवाइड कर दे तीस से तो एक परसेंट का वैल्यू हम लोग को चाहिए क्या? कुल छात्र, कुल मतलब कि फिर से कितना परसेंट? सौ परसेंट। तीन से काटते हैं इसको जीरो जीरो, तीन से कटेगा छः, छः को सौ से इंटू कर देंगे तो फ्रेंड्स कितना आ जाएगा? छः सौ। तो टोटल वहाँ पे जो स्टूडेंट था वो छः सौ। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। चलिए ये उसी टाइप का क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज करके सॉल्व करें इसे और इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में पूछा गया ये क्वेश्चन। एक छात्र पांच विषयों में साठ परसेंट अंक प्राप्त करता है, यदि उसे चार विषयों में बावन प्रतिशत, अंठावन प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत और पचास प्रतिशत अंक प्राप्त हुए तो पांचवें विषय में उसे कितने प्रतिशत अंक प्राप्त हुआ, ये पूछा हम लोगों से। तो देखिए पांच विषय है तो सबसे पहले पांच विषय कितना मार्क्स का होगा, हर विषय पता है कि सौ सौ का होता है, तो ये टोटल होगा पाँच सौ का, जिसमें से वो साठ परसेंट नंबर लाया था। तो साठ परसेंट लाया है अगर, तो चलिए हम लोग निकाल लेते हैं एक बार। यहाँ पे देखिए कि पाँच सौ का साठ परसेंट अगर निकाला जाए तो एक जीरो एक जीरो एक जीरो से एक जीरो काट लेते हैं, तो कितना नंबर लाया होगा वो? तीन सौ। अब बस करना क्या है ना आपको, ये सबको जोड़ दीजिए, सबको जोड़ लीजिए। पहले बावन है, फिर अंठावन है, सिक्सटी फाइव है और पचास है, सबको जोड़ते हैं तो देखिए पाँच पाँच दस और एक ग्यारह, एक सौ दस, एक सौ दस और पचास, एक सौ साठ, एक सौ साठ और साठ, दो सौ बीस, दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस और बस तीन सौ में इसको माइनस कर दीजिए फ्रेंड्स, तीन सौ में इसको माइनस कर दीजिए तो कितना आएगा? पचहत्तर। अब पचहत्तर नंबर बोलिए या पचहत्तर परसेंट बोलिए, क्योंकि सौ नंबर का ही तो एक सब्जेक्ट होता है। सौ में अगर कोई पचहत्तर नंबर लाया है तो वो परसेंट भी तो पचहत्तर के बराबर होगा, तो नंबर ही पूछे तो पचहत्तर आएगा और परसेंट पूछे तो भी पचहत्तर आएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, अपने स्टडी ग्रुप में जो भी आपका है उसमें शेयर करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और अगर आप इस चैनल में नए स्टूडेंट हैं तो हमसे जुड़ने के लिए भी तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें फ्रेंड्स। चलिए उसी टाइप का ये क्वेश्चन है अब आप लोगों के लिए, वीडियो को पॉज कर लें और जल्दी से इसे सॉल्व करके इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें।
देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, चुनाव वाला क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। एक चुनाव में दो उम्मीदवार शामिल हुए हैं, जिसमें जीतने वाला उम्मीदवार जो है वो तिरसठ परसेंट वोट लाता है। देखिए मान लीजिए दो उम्मीदवार है, एक ए है जो कि सिक्सटी थ्री परसेंट लाया और एक बी है, तो ये सिक्सटी थ्री लाया तो टोटल होता है कितना, सौ, तो ये कितना लाया होगा, सैंतीस परसेंट। तो हारा कौन होगा, बी हारा होगा। अब बोलता है प्राप्त करके छब्बीस सौ वोटों से जीत जाता है, जीतने वाला जो उम्मीदवार है वो छब्बीस सौ से वोटों से जीता है। तो अगर percentage में अंतर देखा जाए तो percentage में देखिए कितने का अंतर होता है, तिरसठ माइनस सैंतीस, अंतर कितना का हो जाएगा, सैंतीस और छः हो जाएगा तैंतालीस, तैंतालीस और बीस, मतलब कि छब्बीस परसेंट का अंतर होता है। तो इसी छब्बीस परसेंट के बराबर दिया हुआ है फ्रेंड्स, इसी छब्बीस परसेंट के बराबर दिया है छब्बीस सौ। पूछा क्या है हम लोगों से, कुल वोट, कुल पूछ रहा है, देखिए ध्यान दीजिएगा, कुल वोट। यहाँ पे दो भी दो चीज़ पूछ सकता है आपसे, और भी दो चीज़ कि जीतने वाला उम्मीदवार कितना वोट लाया है और हारने वाला उम्मीदवार कितना वोट लाया है। तो आपको ध्यान देना है पूछ क्या रहा है। तो यहाँ पे टोटल पूछा है तो टोटल के लिए टोटल निकालते हैं। छब्बीस सौ को छब्बीस से डिवाइड करेंगे एक परसेंट का मिलेगा। हम लोग को टोटल चाहिए मतलब सौ परसेंट, काट देते हैं तो एक सौ, सौ को सौ से इंटू करेंगे तो कितना आएगा, दस हज़ार। तो ये दस हज़ार इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, कहीं कोई परेशानी या दिक्कत नहीं हुई होगी। चलिए ये सेम क्वेश्चन फ्रेंड्स अब आप लोगों के लिए है, वीडियो पॉज करें और इसको सॉल्व करके जल्दी से इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ए अपने कुल पूंजी का चालीस परसेंट खर्च करता है। देखिए ए है, मान लिया जाए उसके पास टोटल पूंजी था सौ एक्स, क्या बोलता है चालीस परसेंट खर्च कर दिया, तो सौ का चालीस खर्च किया तो शेष क्या बचा इसके पास, शेष बचा साठ। अब क्या बोलता है खर्च कर दिया, फिर शेष पूंजी का एक चौथाई खर्च करता है, तो शेष यही था ना। अब क्या करता है फिर खर्च करता है वो साठ का एक चौथाई, मतलब कि चार से कट जाएगा ये पंद्रह बार में, पंद्रह फिर कहीं खर्च कर दिया। अब क्या उसके पास शेष बचा होगा, अगर साठ में पंद्रह खर्च किया तो बचा होगा पैंतालीस। फिर क्या बोलता है, फिर शेष पूंजी का फिर खर्च करता है। देखिए पहले एक चौथाई किया, अब करता है शेष पूंजी का एक तिहाई, तो एक तिहाई मतलब वन बाई थर्ड, तो पैंतालीस का वन बाई थर्ड अगर करेगा तो तीन से कट जाएगा ये पंद्रह बार में। फिर से वो पंद्रह खर्च कर दिया, तो अब उसके पास शेष क्या बचता है, शेष अगर पैंतालीस में पंद्रह खर्च कर दिया शेष बचेगा फ्रेंड्स तीस, सब में एक्स लगा हुआ है क्योंकि एक्स माने थे, तो तीस एक्स। और यदि अब उसके पास सत्ताईस सौ है तो कुल पूंजी, देखिए इसी तीस एक्स के बराबर सत्ताईस सौ दिया हुआ है, तो हम लोग इस तीस एक्स के बराबर लिख सकते हैं देखिए तीस एक्स बराबर में देते हैं हम लोग सत्ताईस सौ। एक्स का वैल्यू निकल जाएगा यहाँ से, एक जीरो से एक जीरो काटते हैं, तीन से काटते हैं इसको नौ और जीरो नब्बे। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम लोग टोटल क्या माने थे सौ एक्स। तो सौ एक्स में क्या करना है हम लोगों को, सौ इंटू एक्स का वैल्यू है नब्बे, तो कितना हो जाएगा इंटू करके नौ हज़ार। तो option number option number A इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स, कहीं कोई परेशानी या दिक्कत नहीं हुई होगी। चलिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन है अब आप लोगों के लिए उसी टाइप का है, उसी पैटर्न का है। वीडियो पॉज करके जल्दी से सॉल्व करें और इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी।